स्वागत है आपका Medical Jankari में। आज इस वीडियो में हम बात करेंगे दोस्तों इसोमिप्रोजोल टैबलेट्स के बारे में। कैप्सूल्स के रूप में भी आपको ये मिल जाता है। ये दोस्तों एक एंटासिड टैबलेट्स आता है या फिर इसको अल्सर के लिए भी यूज़ किया जा सकता है। तो आज के इस वीडियो में हम इसोमोप्रोजोल के बारे में पूरी तरीके से जानेंगे, इसके ब्रांड नेम के बारे में, यूजेस के बारे में, साइड इफ़ेक्ट्स के बारे में, प्रिकॉशन आपको क्या रखने चाहिए, मोड ऑफ एक्शन किस प्रकार से इसका होता है। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखिएगा। चैनल पर नए हो आप तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और सब्सक्राइब के साथ बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लीजिएगा। दोस्तों इसोमिप्रोजोल आपको इजीली मेडिकल्स में मिल जाता है। ये आपको 20 mg, 40 mg में मिल जाएगा, जो इसकी क्वांटिटी होती है जनरली। अब ब्रांड नेम की बात करते हैं तो इसमें आपको टॉप ब्रांड में मिल जाता है आपका इसोमैक के नाम से मिल जाता है और नेक्सियम 40 mg के नाम से आपको मिल जाएगा। साथ में ये कॉम्बिनेशन मिल जाता है जैसे इसोमैक डी के नाम से, नेक्सियम डी के नाम से, जिसमें डोमेफ्रोडोन के साथ ये कॉम्बिनेट में आ जाता है। ये स्टमक अल्सर के साथ साथ एंटासिड को भी दूर करने में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। दोस्तों ये किस प्रकार से काम करता है, ये प्रोटॉन पंप को दबाकर काम करने वाली औषधि होती है, यानी ड्रग्स एंटासिड आदितर इन प्रकार से यूज़ किया जाता है। या स्टमक यानी पेट में बनने वाला जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है यानी HCl जो होता है उसकी मात्रा को कम करता है। अब ये किसकी वजह से उत्पन्न होता है, जो आमाशय में जो पैराइटल पैराइटल जो सेल्स होते हैं उनकी वजह से जो एसिड उत्पन्न होता है, जो होता है आपका हाइड्रोक्लोरिक एसिड जो होता है उसको ख़त्म करता है, जिससे पेट में अल्सर होना, एसिडिटी होना, कब्ज जैसी समस्या दूर होने में मदद मिलती है। अब बेनिफिट्स की बात करते हैं तो जैसे डुओडेनल अल्सर जिसमें कहते हैं, जिसमें पेट में एसिड में जो घाव से हो जाते हैं और साथ में गैस्ट्रिक अल्सर हो जाना, गर्ड की समस्या में इसको यूज़ किया जाता है। अब गर्ड क्या होता है कि इसोफेगल जो रिफ्लेक्शन डिजीज़ को कहा जाता है, इसमें होता क्या है, जो पेट का जो एसिड होता है, जब भी हम कुछ भी खाते हैं तो पेट का एसिड जो होता है, इसोफेगल जो नली होती है, जो गले की नली होती है, वो ऊपर की तरफ आना शुरू हो जाता है या फिर कभी कभी भोजन नली में आ जाता है एस गैसिड जो होता है, जिसकी वजह से पेशेंट को चेस्ट में जलन होना, दर्द होना या छाती में जलन होना जैसी कंडीशनें हो जाती है और साथ में खट्टे डकार आना, उबकाई आनी जैसी कंडीशनें हो जाती है। साथ में इस ड्रग्स को एंटीबायोटिक के साथ बहुत ज़्यादा दिया जाता है ताकि एंटीबायोटिक से आपके पेट में किसी प्रकार का एसिड ना हो या फिर किसी प्रकार का अल्सर उत्पन्न ना हो, और ये पुराने अल्सर के घाव को भरने में मदद करता है और पेट में नए अल्सर बनने नहीं देता है। साथ में जोलिंगर एलिसन सिंड्रोम को भी ख़त्म करने में बहुत ज़्यादा यूज़फुल होता है। या फिर कोई पेन किलर मेडिसिन से उत्पन्न होने वाले अल्सर जो होते हैं पेट में कभी कभी हो जाते हैं। अधिकतर लोगों ने आपने देखा होगा कि जब भी कोई मेडिसिन देता है डॉक्टर या कोई भी हो तो उसके साथ एक एंटासिड या डी कैप्सूल आप यूज़ करते ही होंगे। वो इसीलिए दिया जाता है ताकि आपको पेन किलर ड्रग्स की वजह से कहीं पेट में एसिड उत्पन्न ना हो या फिर अल्सर उत्पन्न ना हो जाए, जिसकी वजह से आपको कई और समस्याएँ देखने को ना मिले। साथ में इरोसाइव इसोफेगटस के कंडीशन को भी दूर करने में मदद करता है, जिसमें गले में सूजन हो जाना जो आपका धीरे धीरे एसोफेगल की नली को नुकसान करने लग जाता है। इसकी वजह से आपका पेट का एसिड में, पेट में एसिड बन जाता है, जलन होना या उल्टी का मन होना या फिर आपका बेचैनी का मन हो जाता है, तो इन सभी प्रकार की कंडीशन में इसका यूज़ किया जाता है। अगर सामान्य भाषा में कहें तो पेट में एसिड बन रहा है या उबकाई आ रही है, चक्कर आ रहे हैं, बेचैनी आ रही है, पेट साफ नहीं हो रहा है, कब्ज की समस्या हो रही है, या किसी प्रकार का अल्सर हो रहा है, पेट में दर्द होना, तो इस कंडीशन में इसको ज़्यादातर उपयोग किया जा सकता है और काफ़ी अच्छी एक मेडिसिन होती है दोस्तों। इसको पेंटाप्रोजोल जैसी जो टैबलेट आती है पीपीआई, वो भी पीपीआई के संवर्ग के साथ देखने को मिलता है, उससे ज़्यादा इफेक्टिव इस टैबलेट को माना जाता है। लेकिन इन दोनों में दोनों ही फ़र्क है। पेंटाप्रोजोल को ज़्यादातर प्रेगनेंसी के समय भी दिया जा सकता है, लेकिन इसको प्रेगनेंसी के समय यूज़ करना बिल्कुल निषेध है, यानी इसको बिल्कुल भी उपयोग नहीं किया जाता है। कुछ साइड इफ़ेक्ट्स इस ड्रग्स के देखने को मिल सकते हैं, जैसे कि खुजली होना, स्किन रैशेज होना, सिर दर्द होना, मुंह का सूखना और प्लेटलेट वगैरह भी कमी में हो सकता है। साथ में आपका जो होता है किसी प्रकार की कंडीशन नहीं हो सकती है। अगर आपको कुछ प्रकार इस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट देखने को मिलते हैं तो ड्रग्स को बंद करें और डॉक्टर से कंसल्ट कर लीजिए। अब ये कंपलसरी नहीं है कि हर पेशेंट को ऐसे ही साइड इफ़ेक्ट देखने को मिले हैं। डोजेस की बात करते हैं तो 40 एम जी दिन में एक से दो बार तक दिया जा सकता है, लेकिन कभी-कभी तीन बार भी दिया जा सकता है, एक से दो माह तक। अगर कभी-कभी लाभ नहीं होता है तो दो से तीन माह तक भी इसको आगे बढ़ाया जा सकता है। इसोमीप्राजोल को काफ़ी अच्छा एक एंटासिड है एंड काफ़ी अच्छा ppi drugs होता है दोस्तों। निषेध की बात करते हैं तो गर्भावस्था में, दुग्धावस्था में और बच्चों में इसका यूज़ बिल्कुल भी नहीं किया जाता है, बिल्कुल अवॉइड होता है। प्रिकॉशन की बात करते हैं तो दोस्तों इसको डाइजॉक्सिन जो ड्रग्स होता है, कीटोकोनाजोल जो होता है, इनके साथ नहीं देना चाहिए क्योंकि ये उन ड्रग्स का अवशोषण को कम कर देता है। और प्रेगनेंसी में और लीवर का इन्फेक्शन है या फिर किसी प्रकार का कोई भी पेट में प्रॉब्लम हो रहा है तो अपने बारे में, इसके बारे में डॉक्टर से कंसल्ट ज़रूर कर लीजिएगा। शेड्यूल एच का ड्रग्स है जिसको आपको डॉक्टर के प्रिस्क्रिप्शन के हिसाब से ही यूज़ में लाना चाहिए। डोजेस की बात तो दोस्तों काफ़ी मैंने बता दिया है कि दिन में एक से दो बार तक दिया जाता है, लेकिन अलग-अलग कंडीशन में दिया जाता है। और मोड ऑफ एक्शन इसका यही है कि आपके पेट में बनने वाला जो हाइड्रोक्लोरिक एसिड होता है उसको ख़त्म करता है, जिससे पेट में होने वाली जैसे उल्टी, बेचैनी, उबकाई जो आती है, ज़्यादातर उल्टी का मन होता है, तो उन प्रकार की कंडीशन को इसोमेप्राजोल काफ़ी अच्छा इसका यूजेस किया जाता है और बेस्ट ब्रांड है इसमें, इस नाम से आपको मिल जाता है। तो दोस्तों ये था कुछ esomeprazole के बारे में पूरी जानकारी। उम्मीद है आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। जानकारी समझ में आई है तो वीडियो में आ, कमेंट करके हमें ज़रूर बताइए कैसी लगी वीडियो, और वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और शेयर भी ज़रूर कर दीजिएगा। तो मिलता है फिर नए वीडियो में। Okay bye, tata and thank you for watching.